हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है अपने Micromax I N note one Android mobile phone में आप alarm sound को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और ये सेटिंग इनेबल करने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को आखिर तक ध्यान से ज़रूर देखें। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करने के बाद आपको यहाँ साउंड का ये ऑप्शन मिल जाएगा। साउंड के ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको alarm sound का ये ऑप्शन मिल जाएगा। इसका पूरा नाम यहाँ पे लिखा हुआ है डिफ़ॉल्ट alarm sound, ठीक है। इस पर आपको टैप करना है। अब ये डिफ़ॉल्ट alarm sound का ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपका ये पहले से नोन के ऊपर जो है सिलेक्टेड होगा, नोन के साथ जो है सिलेक्टेड होगा, यानी कि आपकी जो पहले से alarm sound जो सेटिंग है वो डिसेबल हो रखी होती है, ठीक है। इसे इनेबल करने के लिए आपको कोई सा दूसरा एक ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर ये बजर अलार्म का ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर जो है ये इनेबल हो जाता है। और पूरी तरीके से इनेबल करने के लिए इसे ओके ज़रूर करना है। कोई सा भी ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे तो इसे इनेबल ओके ज़रूर करिएगा। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक पेज पे आ गया हमारा फ़ोन। डिफ़ॉल्ट alarm sound के नीचे बजर अलार्म का ये साउंड यहाँ पे लग चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है अपने Micromax I N note one Android mobile phone में alarm sound को आप जो है इनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बता दूँ, अगर आपको अपने फ़ोन में alarm sound की सेटिंग ढूँढने में अगर कोई भी दिक्कत आ रही है तो मैं आपको इसका एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ इस सेटिंग को ढूँढने का, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको सेटिंग पेज ओपन करना है सबसे पहले तो, और सबसे ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पर सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन, इसमें आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है alarm sound. यहाँ पे alarm sound यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। तो नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा डिफ़ॉल्ट alarm sound का। जैसे ही ये ऑप्शन शो होता है आपको इसके ऊपर टैप करना है और ये आपका फ़ोन जो है आपको डायरेक्टली alarm sound के इस सेटिंग में आपको लेकर आ जाएगा। जैसे कि मेरा ये फ़ोन मुझे यहाँ पे लेकर आ गया और ये इंडिकेट भी कर रहा है, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर आके आप जो है इसे इनेबल कर सकते हैं। और ये मैंने जो है दूसरा तरीका इसलिए बताया, काफ़ी सारे लोगों को दिक्कत आती है सेटिंग ढूंढने में, ठीक है। तो आप ये शॉर्टकट तरीके से सर्च बार में टाइप करके नाम को आप इस तरीके से डायरेक्टली सेटिंग में जा सकते हैं।